हेलो एंड वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल स्टुडेंट्स लाइफ तो स्टुडेंट्स आज की इस वीडियो में हम most five important character sketch के बारे में जानेंगे जो की हमारे exam में पूछा जा सकता है तो पहले तुम यहाँ पी यह देख ले रहे हैं कि जो first flight किताब है और footprint without fit का जो हम लोग का chapters है तो इन दोनों ही किताब में कौन-कौन से characters है characters बहुत सारे हैं करीब अगर हम दोनों को किताब को मिला देते हैं तो करीब 40-45 characters हम लोग के निकल के सामने आते हैं लेकिन इन में से कौन सा हमारे exam में आएगा उन सभी चीजों को अभी हम देखेंगे जैसे कि यहाँ पे अगर हम chapter 1 की बात करें तो लैंचू और postmaster है इन दोनों के characters हमें पढ़ने है chapter 2 से Nelson Mandela के character के बारे मैं मैं जानना होगा फिर इसी तरह से chapter 3 है chapter 4 सब सारे chapter से जो है मैंने main characters को यहाँ पे लिखा हुआ है इसी तरह से अगर हम आगे बात करें तो footprint without fit से भी जो है जितने भी chapters है उन सारी chapter के यहाँ पे characters के नाम यहाँ पे मैंने दिये हुआ है लेकिन हम लोग बात करेंगे top 5 most important characters के बारे में तो यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है कि top 5 important characters sketch for exam जो कि हमारे exam में पूछा जा सकता है तो सबसे पहला character है Natalia तो इसका answer भी आप देख सकते हैं आप चाहें तो screenshot करके भी रख सकते हैं इसको या फिर आप इसे हमारे website से भी download कर सकते हैं उसका link में description पे आप लोग को देदूँगा तो जैसे यह हो गया एक हम लोग का इसके बाद दुसरा character है चुग को तो यह भी हमारे exam के लिए बहुत ही ज़्यादा important है इसके बाद third हम लोग का है Nelson Mandela का character तो नैंसर मंडला character की आप यहाँ पे देख सकते हैं इसके बाद fourth number है Martilda का तो Martilda के भी character को आप यहाँ पे देख सकते हैं और fifth number है Oliver Lutkins तो Oliver Lutkins का character यहाँ पे है आप इसके भी characters को देख सकते हैं तो इस सारी characters को आप लोग अच्छे से जरूर पढ़ ले